स्टूडेंट्स, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा वीडियो Reasoning Ability पे है, जो हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही ज़रूरी है और आप देखेंगे कि हर एग्जाम में आपके लिए ये रामबाण औषधि साबित होगा। देखिए हमारा वीडियो।
देखिए, पहला हमारा क्वेश्चन है सीरीज में, इसको ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स। अगर सबसे पहले कोई भी कैंडिडेट जब भी किसी क्वेश्चन को हल करता है, series problem को हल करता है, तो सबसे पहले वो गैप निकालता है। अगर इसमें हम गैप निकालते हैं तो देखिए यहां पर कम हो जाते हैं, यानी माइनस ग्यारह का गैप है। और अगर इससे यहां का हम गैप देखते हैं तो यहां पर देखिए, यहां पर प्लस हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं, तो देखिए प्लस तेरह का गैप है। सबसे पहले हर कैंडिडेट की यह आदत होती है कि वो पहले गैप निकालता है। ये देखिए यहां पर फिर घट जाता है, यानी माइनस ग्यारह। और ऐसा हमें महसूस होता है कि क्वेश्चन तो बहुत ईजी है, निकले, निकल रहा है, आज आसानी से निकल रहा है। और फिर हम यहां पर देखते हैं फिर बढ़ जाता है, और यहां पर देखते हैं तो यहां पर प्लस तेरह है। तो देखिए माइनस ग्यारह प्लस तेरह, या देखिए माइनस ग्यारह यहां पर फिर बढ़ गया, यहां पर घट गया, यहां पर फिर बढ़ गया प्लस तेरह, और यहां पर देखा तो यहां पर देखिए फिर माइनस ग्यारह, और यहां पर देखा तो यहां देखिए फिर बढ़ गया है, यानी प्लस तेरह। इसका मतलब अब क्या आएगा यहां पर, यहां पर देखा जाए तो यहां पर आना चाहिए माइनस ग्यारह। अगर माइनस ग्यारह एक सौ एक में से हम करते हैं तो क्या आता है, देखिए नब्बे तो आता है। और फिर उसके बाद में अगर हम उससे आगे निकालना चाहते हैं तो उससे आगे हमें माइनस, अ, प्लस तेरह करना होगा, यानी नब्बे, नब्बे में अगर तेरह को हम जोड़ते हैं तो एक सौ तीन हमें प्राप्त होता है। तो देखिए कितना आसानी से इस क्वेश्चन को हम सोल्व कर सकते हैं। देखिए दूसरा तरीका भी है स्टूडेंट्स, अगर हम सत्तानवे में दो जोड़ देते हैं तो निन्यानवे, और फिर दो जोड़ देते हैं तो एक सौ एक, और फिर दो जोड़ देते हैं तो देखिए एक सौ तीन आता है, जो हमें हमारे ऑप्शन में इसी में मिलता है। और अगर यहां से देखते हैं छियासी में दो जोड़ देते हैं अट्ठासी, और अट्ठासी में दो जोड़ देते हैं तो देखिए नब्बे, यानी पहली सीरीज में नब्बे और दूसरी में एक सौ तीन। तो यहां पर बी हमें हमारा आंसर प्राप्त होता है स्टूडेंट्स। अगले क्वेश्चन को देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर दो पर, पर यहां पर दो सौ तीस है, देखिए दो सौ तीस फिर दो सौ छियालीस, तो गैप अगर निकालते हैं तो कितना गैप आया, देखिए सोलह का गैप। और फिर यहां पर अगर हम गैप निकालते हैं तो देखिए कितने का गैप आता है, यानी छिया-, दो सौ छियालीस में से, अ, दो सौ इकहत्तर में से दो सौ छियालीस निकालते हैं तो पच्चीस का गैप। और उसके बाद में अगर गैप निकालते हैं तो छत्तीस का गैप। देखिए स्टूडेंट्स, मैंने आपको और भी टेस्ट पेपर करवाए हैं, उसमें क्लियर मैंने बताया हुआ है कि कभी भी आप series problem को सॉल्व करते हैं तो उसमें क्यूब और स्क्वायर यानी घन और वर्ग का बड़ा ही रोल होता है। देखिए पहले सोलह का गैप है यानी चार का वर्ग, और फिर पच्चीस का गैप है यानी पांच का वर्ग, फिर छत्तीस का गैप है, तो अब कितने का गैप आएगा, अब उनचास का गैप आएगा यानी सतु सतु उनचास। तो तीन सौ सात में हम उनचास को जोड़ते हैं यानी तीन सौ छप्पन, जो ऑप्शन बी में हमें आंसर प्राप्त होता है।
क्वेश्चन नंबर तीन में देखिए students, B D F, H J L, N P R और आगे जो है ऑप्शन जो चार दिए गए हैं उसमें यहां पर क्या आएगा। तो देखिए यहां पर क्या किया गया है, बी से एच को बढ़ाया गया है, तो कितना बढ़ाया गया, D E F G H, देखिए छह पर बढ़ाया गया है, छह आगे बढ़ाया गया है। और एच के बाद देखिए आई जे के एल एम एन, छह आगे और फिर आगे छह, देखिए यहां पर क्या आएगा, यानी N O P Q R S T, यानी टी ऑप्शन में होगा। तो या तो ऑप्शन हमारा ये आंसर है और या ऑप्शन ये आंसर है, ये दो ऑप्शन से निकल चुके हैं। देखिए उसके बाद में चलते हैं डी से, डी से जे पर। देखिए डी के बाद E F G H I J और जे के बाद जाते हैं तो जे के बाद के एल एम एन ओ पी और यहां पी से आगे जाते हैं Q R S T U V, यानी वी यहां पर होगा, तो हमें आगे जाने की जरूरत ही नहीं है, वी हमें सी ऑप्शन में प्राप्त हो जाता है। तो इसी तरह छह छह आगे इसको बढ़ाया गया है। क्वेश्चन नंबर चार में देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर चार में Z V X T R P N L J और इसी तरह आगे क्या आएगा। तो देखिए यहां पर अगर हम देखते हैं तो जेड से टी यानी उल्टा गया हुआ है और टी से एन यहां पर उल्टा गया है, तो यहां से यहां क्या आएगा। तो अगर उल्टा चलते हैं तो हमें थोड़ी दिक्कत होती है, तो इसलिए एबीसीडी का इशारा हमारी तरफ होना चाहिए। अब देखिए ऑप्शन में यहां पर एच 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 पहले ऑप्शन में, तो एच पे लगा के देखते हैं, आई तो एक ही ऑप्शन में है, तो एच से लगा के देखते हैं, H I J K L M N, देखिए छह आगे बढ़ाया हुआ है, एच से यहां छह आगे बढ़ाया गया है, एन, और एन से आगे देखिए टी तक O P Q R S T, छह आगे गया है और छह ही ये आगे गया है। इसी तरह से देखिए ये पीछे की तरफ फिर उल्टा बढ़ाया गया है, तो अगर हम यहां से उल्टा इसी तरह से देखते हैं तो हमारे ऑप्शन में एच वाले ऑप्शन में डी है, एफ है, तो डी से चलते हैं, तो D E F G H I J K, देखिए E F G H I J K ये डी से ज्यादा जाता है, तो इसका मतलब यहां एफ से, एफ से आएगा। देखिए तो एफ से करके देखते हैं, F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X, तो इसका मतलब एच एफ से बनेगा और एच एफ सिर्फ ऑप्शन डी में है। तो देखिए छह छह उल्टे, छह उल्टे, यानी यहां से जेड से उल्टा छह, फिर उल्टा छह, फिर उल्टा छह, और फिर यहां एक्स से आर पे छह का गैप, एल पर छह का गैप, एफ पे छह का गैप, और फिर उसके बाद में यहां डी यानी वी से पी पे छह का गैप, जे पे छह का गैप और डी पे छह का गैप, तो एच एफ डी जो है हमें हमारा आंसर नंबर चार में प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर पांच में देखिए स्टूडेंट्स, यहां 113 से 225, 113 से 225 अगर हम देखते हैं तो यहां पर क्या किया गया है। देखिए स्टूडेंट्स, 113 को डबल करते हैं तो 226 बनते हैं, लेकिन एक माइनस कर दिया, यानी 113 गुना दो और माइनस एक। देखिए अब देखिए 225 गुना दो यानी 225 गुना दो 450 और माइनस एक, ये देखिए फिर चार सौ उनचास गुना दो और माइनस एक, तो देखिए हमें क्या प्राप्त होता है, हमें यहां पर आठ सौ सत्तानवे प्राप्त होता है। क्यों? क्योंकि यहां पर चार सौ उनचास जो है उसको अगर हम डबल करते हैं तो हमें अट्ठानवे मिलता है, तो माइनस एक यानी चार सौ उनचास गुना दो माइनस एक, तो क्या मिलता है आठ सौ सत्तानवे हमें हमारा आंसर यहां मिलता है। और आगे इसको ऐसी तरह से बढ़ाते हैं तो सत्रह सौ तिरानवे हमें यहां प्राप्त होता है। तो हमें आठ सौ सत्तानवे जो है हमारा आंसर जो है यहां पर प्राप्त होता है ऑप्शन ए में। स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर छह में देखिए, एक विशेष प्रकार से एस टी ए जी शब्द को H G Z T, horn को S L I am code किया गया है, उसी कोड का प्रयोग करके नॉर्थ को किस प्रकार से लिखा जा सकता है। तो स्टूडेंट्स ध्यान से देखिए, मैंने अपना एक वीडियो पहले भी अपलोड किया हुआ है जिसमें मैंने coding decoding अच्छी तरह से समझाई है। वो क्या होता है कि जिस प्रकार से ए बी सी डी में ए का नंबर एक होता है, इसी तरह से पीछे से जेड का नंबर एक होता है, इसी तरह से आगे से बी का नंबर दो होता है तो पीछे से वाई का नंबर दो होता है। तो इसी तरह से उल्टे करके लिखे गए हैं। ये देखिए, अगर यहां पर आप ध्यान से देखते हैं तो यहां मैंने बनाया हुआ है, मैंने आपको सिखाया, पहले सिखाया है उस पेपर में जीटी, मैं इससे यानी जीटी मैंने कोड बनाए हुए हैं अपने, उससे बिल्कुल ईजी है इसको करना। ये देखिए A B C D E F G H I J K L M, और यहां से उल्टा लिखना शुरू करेंगे N O P Q R S T U V W X Y Z. ये मैंने कोड बनाए गए हैं याद करने के लिए, बस इसका कोई अर्थ नहीं होता। देखिए मैंने कोड बनाया हुआ आज, यानी आज ए जेड उल्टा होता है, बाय, एक्सीलेंट, वेडनेसडे यानी Wednesday, evening, fun, GT road, high speed, right, jack गाड़ी के नीचे लगाने वाला या कोई नाम मान लो, केपी कप, लॉ ऑर्डर और मंडे। देखिए ये बनाए हुए हैं और इससे बिल्कुल आसान हो जाता है। देखिए अगर यहां पर देखते हैं हम तो जीटी, ये देखिए जीटी रोड, और यहां से देखते हैं आज, ये देखिए आज जेड पे गया, और ये देखिए जीटी, जीटी रोड, और ये देखिए हाई स्पीड, ये देखिए इस तरह से गया। तो इसी तरह से उल्टे अक्षर यानी आगे से जो नंबर है पीछे से वही नंबर। तो हम यहां पर नॉर्थ का लगाते हैं, देखिए यहां एन का, ये देखिए कैसे जताया गया जीटी यानी पीछे की तरफ से, तो यहां हम एच से जताते हैं तो हाई स्पीड, तो देखिए एस बनेगा पीछे।
टी से बनाते हैं जीटी रोड, टी क्या जीटी रोड, इसका मतलब जी आएगा यहां। तो देखिए ऐसे ही हमें पता चल गया कि पीछे जीएस होना चाहिए और पीछे जीएस देखिए केवल इसी में है। और अगर आप इसको टैली करेंगे तो सारे बन जाएंगे। दे-, देखिए फिर राइट, यानी ये देखिए राइट are से ये आई बन गया राइट, और फिर ये एल से देखोगे तो L, L O law order बन गया, और फिर एम से देखोगे तो ये मंडे बन गया। इसका मतलब इसमें हमारा बी आंसर बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट नंबर सात में देखिए स्टूडेंट्स, बहुत ही आसान है। यदि ए को एक और ए एन डी एंड को उन्नीस और बी ए टी बैट को क्या लिखा जाएगा, यानी ए के ए से लेकर जेड तक सभी के ऊपर नंबर डाल लीजिए। सीधी coding decoding है, जैसे ए का एक है और एन का जो है, जैसे ए का एक है, एन का चौदह है और डी का चार है, तो तीनों को जोड़कर उन्नीस बनता है। इसी तरह से बैट में बी का क्या है, देखिए बी का दो है, ए का एक है और टी का बीस है, तो तीनों को जोड़कर तेईस बनता है। तो इस प्रकार से बी हमारा आंसर हमें प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर आठ में देखिए, कॉलेज पार्टी में पांच लड़कियां एक पंक्ति में बैठी हैं, पी है एम के बाईं ओर। तो देखिए सबसे पहले हम यहां एक पंक्ति बनाते हैं, पी है एम के बाईं ओर, ये देखिए पी है एम के बाईं ओर, तो एम का बायां इस तरफ हो गया, तो देखिए पी है एम के बाईं ओर और ओ के दाहिनी ओर कौन, पी ओ के दाहिनी ओर, तो देखिए ओ का दायां ये इधर हो गया। अब कहता है और आर बैठी है एन के दाहिनी ओर, तो आर तो इसमें नहीं है और एन भी इसमें नहीं है, तो अलग से बनाना पड़ेगा। ये देखिए कहता है आर बैठी है एन के दाहिनी ओर, तो आर को हम रख लेते हैं, और एन की दाहिनी ओर, तो एन का दायां किधर होगा, एन का दाईं ओर बैठी है आर। कहता है आर बैठी है एन की दाहिनी ओर, परंतु ओ के बाईं ओर कौन, आर ओ के बाईं ओर बैठी है, तो ओ कहां है, ओ, ओ का बायां किधर है, इधर ही तो है। ये देखिए ओ का बायां, तो ओ के बाएं आर हो गई और इधर एन हो गया। ये देखिए तो ये पांचों जो है इस तरह से पंक्ति में बैठ गए, एन आर ओ पी और एम। तो कहता है तो बीच में कौन है, तो बीच में कौन हुआ, ओ तो हुआ, तो ओ जो है हमें ऑप्शन नंबर एक में प्राप्त होता है स्टूडेंट्स। अगला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, कहता है एक इंच किनारे वाले लकड़ी के छोटे छोटे घनों को एक साथ रखकर तीन इंच किनारे वाला एक ठोस घन बनाया गया। इस बड़े घन को बाहर की ओर से पूर्ण रूप से लाल रंग से रंगा गया। जब बड़े घन को मूल घनों में खंडित किया गया तो कितने घनों पर कोई रंग नहीं होगा। तो देखिए मैं आपको एक छोटा सा घन बनाकर दिखाता हूं।
छोटे छोटे घन हैं स्टूडेंट्स, उनको जोड़कर एक इस टाइप से एक एक इंच का, यानी एक इंच का घन है, एक इंच किनारे वाले लकड़ी के छोटे घनों को एक साथ रखकर, यानी एक एक इंच का घन है, तो इसका मतलब हो गया कि इस तरह से तीन हो गए और इस तरह से भी तीन हो गए, और देखिए इनको इस तरह से लगाया गया है, एक दो तीन। देखिए इस तरह से ये एक एक इंच के छोटे छोटे घन जो हैं वो तीन तीन की पंक्तियों में लगा दिए गए हैं। तो ये टोटल कितने बनते हैं? तो नौ का यहां पर हम घन कर, अगर तीन का हम घन करेंगे, तीन गुना तीन गुना तीन, तो कितने बनते हैं? सत्ताईस। तो टोटल कितने हो गए ये? सत्ताईस। तो हमेशा जो है जो बिना कलर वाले होते हैं, अब इसको रंग दिया गया है, पूरा रंग दिया गया है, कहता है पहले तो एक एक इंच के छोटे छोटे घन तीन तीन की पंक्तियों में इस तरह से जचाए गए हैं, और फिर कहता है इसको रंग दिया गया है, चारों तरफ से लाल रंग से रंग दिया गया है, और लाल रंग से रंगने के बाद कहता है कि ऐसा घन इसके अंदर कौन सा बच गया जिसके ऊपर कोई भी रंग नहीं आया। तो मैं आपको बताता हूं कि हमेशा बीचों बीच जो घन होता है, ये देखिए बीचों बीच, ये कितनी लाइन, कितने घन है, एक, देखो एक पंक्ति में तीन है, यानी बीचों बीच देखिए कितने हैं, एक दो तीन, तो तीन की पंक्ति है तो तीन ही होंगे, लेकिन ऊपर वाले पर तो कलर आ गया और नीचे नीचे जो है उस पर भी कलर आ गया, तो बीच में एक ही तो बचा जो बीचों बीच है। एक बचने का मतलब हमारा आंसर आया एक, और एक है हमारा बी में। और इसको अच्छी तरह से समझना बहुत ही जरूरी है। देखिए इसको अगर आप यहां देखते हैं तो ये जो कोने वाले हैं ये तीन कलर के होते हैं, इन पे तीन जगह रंग आता है। ये देखिए इस तरह से हर किनारे पे दो होते हैं, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, तो तीन तीन वाले कितने हो गए, आठ हो गए। ये देखिए मैं सभी की बता देता हूं। और ऐसे जो है कितने होते हैं जिनके ऊपर दो कलर होते हैं, देखो ये बीचों बीच एक इस लाइन में, एक इस लाइन में, एक इस लाइन में और एक इस लाइन में, तो इस तरह से ऊपर वाली इस पूरे रो में चार हो गए। और चार देखो ये बीचों बीच वाली में, ये देखिए इधर वाली में और इधर वाली में, और एक बीच में पीछे छिपा हुआ है, तो यानी चार आठ, देखिए चार और चार आठ और चार नीचे यानी बारह, तो बारह ऐसे हो गए जिनके दो फलक रंगे हुए हैं, दो साइड पे रंग है। और अब तीन वाले भी हमने कर लिए और दो वाले भी कर लिए, अब कौन से रह गए? अब रह गए जिनके ऊपर एक कलर है। तो एक कलर वाले कौन से हैं? एक कलर वाला ये देखिए ये बीचों बीच होता है, एक कलर वाला बीचों बीच, क्योंकि इसके ऊपर और किसी हिस्से पर सिरे पर रंग जा ही नहीं सकता। इसका मतलब एक, अगर एक फलक पर एक तरफ एक है तो इस तरह के दो तीन चार पांच छह, तो छह साइड हैं, तो छह साइडों पे छह ऐसे फल, ऐसे घन हैं जिनके एक ही फलक पर रंग है, तो वो हो गए छह। ये देखिए अगर हम देखते हैं और एक और कौन सा रह गया जो बिना रंगा हुआ है, वो है एक। अगर सभी को हम जोड़ते हैं तो देखिए बारह आठ बीस और सात सत्ताईस टोटल जो है हमें प्राप्त होते हैं, इसलिए यहां हमारा आंसर बिल्कुल ही सही है। एक ऐसा घन है जिसके केवल, जिसके किसी भी फलक पर रंग नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, विजय अपने कार्यालय से प्रारंभ करके चार किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है। देखिए चार किलोमीटर उत्तर की ओर जाता है, ये देखिए चार किलोमीटर उत्तर की ओर गया, चार किलोमीटर। फिर दाएं मुड़कर दो किलोमीटर चलता है। फिर देखिए ये दायां होता है और ये बायां, तो फिर कहता है फिर दाएं मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, तो दाएं मुड़ा और दो चला, ये दो किलोमीटर हो गया। फिर दाएं मुड़कर छह किलोमीटर चलता है। अब देखिए यहां से दायां किधर होगा, यहां से दायां इधर होगा, फिर दाएं मुड़कर छह किलोमीटर चलता है, ये देखिए छह किलोमीटर, इसका मतलब चार तक तो ये बराबर हो गया, दो किलोमीटर फालतू हो गया। और कहता है और फिर दाईं ओर दो किलोमीटर चलता है, वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। फिर दाईं ओर यानी उसका मुंह दक्षिण की तरफ है, आप देखिए दक्षिण की तरफ है, तो फिर दाईं ओर दो किलोमीटर चलता है, तो दाईं ओर दो किलोमीटर चलता है, तो बिल्कुल ठीक इसी के सीध में यहां पर आ गया। कहता है तो प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है। प्रारंभिक स्थान कौन सा था, यहां से वो चला था, ये प्रारंभिक स्थान था, तो इससे इसकी दूरी कितनी रह गई, चार। ये देखिए पूरा छह है तो ये चार है, तो यहां दो किलोमीटर रह गई। तो इसका मतलब प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है, ए में हमें आंसर प्राप्त होता है। अब यहां कहता है अगले में देखिए ग्यारह नंबर में, यदि बीते कल से पहला दिन बृहस्पतिवार था तो रविवार कब होगा। अब सीधी सी बात है, आज बीता कल और बीते कल से पहला दिन क्या था, बृहस्पतिवार, तो यहां पर बृहस्पतिवार है और ये जो है शुक्रवार है। आज क्या हो गया, आज शनिवार हो गया, तो आने वाला कल क्या होगा, रविवार होगा। तो आने वाला कल जो है रविवार, यहां ऑप्शन में देखते हैं आने वाला कल यानी सी ऑप्शन में हमें हमारा आंसर जो है प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए कि राजू के सम्मुख उत्तर दिशा है। देखिए यहीं पर हम मान लीजिए राजू यहां खड़ा है और उसके सम्मुख उत्तर दिशा है, ये देखिए वह तीस मीटर आगे चलकर बाईं ओर मुड़ता है। मान लीजिए ये उत्तर की तरफ मुंह करके खड़ा है और तीस मीटर यही उत्तर की ओर ये चलता है, ठीक है, तीस मीटर आगे चलकर बाएं मुड़ता है, तीस मीटर आगे चलता है और बाएं मुड़ता है। देखिए ये दायां होता है और ये बायां होता है, बाएं मुड़ता है और पंद्रह मीटर जाता है। देखिए यहां पंद्रह मीटर लगा लेते हैं, पंद्रह मीटर जाता है। अब वह अपने दाएं मुड़कर पचास मीटर जाता है। अब देखिए इधर इसका मुंह है तो दाएं मुड़कर पचास मीटर जाता है, तो दायां कहां हो गया, दायां यहां हो गया पचास मीटर। ये देखिए पचास मीटर, यहां पचास लिख लेते हैं।
और अंत में दाएं मुड़कर चलता है, और अंत में दाएं मुड़कर चलता है, फिर अंत में दाएं ओर मुड़कर यहीं इधर ही चल पड़ा। अब वह किस दिशा की ओर जा रहा है? तो देखिए अब दिशा सीधा से क्लियर क्लियर है। अगर आप India का नक्शा देखते हैं तो यह दिशा कौन सी है? पूरब। तो कौन सी दिशा में चल रहा है? वह पूरब दिशा में चल रहा है, जो बी ऑप्शन में हमारा आंसर प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर तेरह में देखिए, इकतीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में अरुण का स्थान सत्तरवां है, अंत से उसका कौन सा स्थान होगा? एक पंक्ति में कोई भी विद्यार्थी एक बीच में खड़ा है, कहता है एक साइड से देखने पर वो सत्रहवां दिखता है, दूसरी साइड से देखने पर वो सोलहवां दिखता है, तो पंक्ति में कितने बच्चे हैं? तो सोलह और सत्रह को अगर हम जोड़ते हैं तो माइनस एक तो करना होगा, क्योंकि दोनों तरफ से एक विद्यार्थी को, एक बच्चे को डबल नहीं गिना जा सकता। इसी प्रकार से इकतीस में से सत्रह को हम घटाकर एक जोड़ देते हैं, तो इकतीस में से सत्रह घटाकर प्लस एक कर देते हैं, तो इकतीस में से सत्रह घटाने पर हमें मिलता है ग्यारह में से सात गया चार, यानी चौदह, चौदह में एक हम जोड़ते हैं तो हमें पंद्रह प्राप्त होता है। इसका मतलब अंत से उसका स्थान जो है पंद्रहवां है, जो बी ऑप्शन में दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, ए और बी भाई हैं, ठीक है, ए और बी दोनों भाई हैं। ये देखिए, ये भी भाई है और ये भी भाई, यानी ये भी मेल और ये भी मेल, ए और बी भाई है। कहता ई पुत्री है एफ की। अब ई जो है वो पुत्री है एफ की, लेकिन एफ के बारे में हमें नहीं पता, ये मां भी हो सकती है और पिता भी हो सकता है, मेल फीमेल कोई भी हो सकता है। कहता है ई पुत्री है एफ की और एफ पत्नी है बी की। कहता है एफ पत्नी है बी की, ये देखिए एफ जो है वो बी की पत्नी है। तो कहता है बी ई का ए से क्या संबंध है? अब देखिए कहता है ई का ए से क्या संबंध है, जब ये इसकी पत्नी है और इन दोनों की ये पुत्री है तो ये इसकी भतीजी हुई, ये चाचा हुआ। ये देखिए चाचा, तो कहता है ई का ए से क्या संबंध है? हमें ये जरूर देखना चाहिए कि ई का ए से क्या संबंध है। ई का संबंध पूछा है तो भतीजी, अगर पूछ लिया जाए ए का ई से क्या संबंध है तो चाचा उत्तर होगा। बल्कि ये ऑप्शन जो है मैंने नहीं दिए हैं, अगर मैंने ये ऑप्शन दिए होते तो मैं यहां चाचा भी लिखता ताकि आप लोग भ्रमित होते, और भ्रमित करने के लिए सही ऑप्शन देना बहुत ही जरूरी है। तो स्टूडेंट्स ध्यान रखें, यहां भतीजी भी उत्तर हो सकता था, चाचा भी हो सकता था, और मोस्टली स्टूडेंट्स जो है इसको गलत करके आते, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंस यहां पर बच्चे को हो जाता है कि मेरा क्वेश्चन बहुत सही है। लेकिन यहां यह देखना चाहिए ए का नाता ई से या ई का नाता ए से, तो यहां ई का ए से नाता पूछा गया है जो आएगा भतीजी, तो सी हमारे हमारा आंसर प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, एक्स और उसके दादाजी की आयु में पचास वर्ष का अंतर है, यदि छह वर्ष बाद उनकी आयु का योग एक सौ बावन वर्ष होगा तो उनकी वर्तमान आयु क्या होगी?
वैसे एक्स मानकर भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं तो मोस्टली जो है ऐसे क्वेश्चन जो है वो इजीली ऑप्शन से ही निकाल लेता हूं। देखिए अगर छह वर्ष बढ़ाकर, छह वर्ष बढ़ाकर इनकी आयु का योग एक सौ बावन होगा तो छह छह बढ़ा दीजिए, इसमें छह बढ़ा दीजिए, इसमें छह बढ़ा दीजिए। देखिए ना तो इसका योग एक सौ बावन बैठेगा छह के बाद, छह बढ़ाने के बाद, ना इसका योग एक सौ बावन बैठे बैठेगा और ना इसका योग एक सौ बावन बैठेगा। कहता है छह वर्ष बाद यानी छह छह वर्ष बाद यानी पैंतालीस में छह जोड़ते हैं इक्यावन, तो देखिए पैंतालीस में छह जोड़ते हैं इक्यावन और पिचानवे में अगर छह जोड़ते हैं तो एक सौ एक। देखिए ये एक सौ बावन बन गया। क्यों? क्योंकि ऑप्शन में वर्तमान आयु दी गई है तो छह वर्ष बाद कितनी होगी, तो उसमें उसका मतलब ऑप्शन में छह छह जोड़ के देख लीजिए, तो हमें यहां पर सी हमें हमारा ऑप्शन प्राप्त होता है स्टूडेंट्स। वह विकल्प चुनिए जो दिए गए सेट से संबंधित दिया गया है, यानी बारह, बीस और अट्ठाईस। इसका मतलब क्या किया गया है, चार तीय बारह, चार पंजे बीस और चार सत्ते अट्ठाईस। तो यहां पर देखिए सी ऑप्शन में दिखाई देता है छह तीय अठारह, छह पंजे तीस, पांच छह गुना, और तीसरे को छह सत्ते बयालीस, तो दिखाई देता है सी ऑप्शन में आंसर क्लियर है, यहां पर सी हमें ऑप्शन प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट, निर्देश है दिए हुए विकल्पों में से उस शब्द को चुनिए जो नीचे दिए गए शब्द में शामिल अक्षरों से बन सकता है। तो इंटरनेशनल शब्द यहां पर दिया गया है, इंटरनेशनल। तो देखिए एनुअल पहला दिया गया है एनुअल, तो एनुअल में तो यू है, तो ये तो इससे नहीं बन सकता। फिर देखिए दिया गया है लेमिनेशन, लेमिनेशन में एम दिया गया है, इंटरनेशनल में एम तो नहीं है। और यहां पर टर्मिनेट दिया गया है, टर्मिनेट में भी एम नहीं है। तो यहां देखिए सीधा दिखाई देता है कि इंटरनल वर्ड जो है वही इंटरनेशनल से निकल सकता है, तो डी हमें हमारा आंसर प्राप्त होता है। अगले क्वेश्चन के निर्देश दिए गए हैं कि निम्नलिखित विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। निर्देश के आधार पर क्वेश्चन नंबर अठारह को देखते हैं। कहता है ट्रांसपोर्ट, कहता है ट्रांसपोर्ट शब्द से ये कौन कौन से बनाए जा सकते हैं, कौन सा नहीं बनाया जा सकता। तो देखिए स्पोर्ट सारे शब्द इसके अंदर हैं, ये देखिए, और S T R A P ये भी है, S T R A P सभी कुछ है। ट्रस्ट का यू, यू इसमें नहीं है, तो इसका मतलब सी ही वो एक शब्द है जो इससे नहीं बनाया जा सकता। अगला निर्देश दिया गया है प्रश्न संख्या उन्नीस और बीस में एक दो कथनों के आगे दो निष्कर्ष एक और दो दिए गए हैं। आप सामान्य ज्ञात तथ्यों में अंतर होने पर भी दोनों वाक्यों की पड़ताल सत्य समझकर करें, यानी सत्य ही मानना है चाहे वो आमतौर पर गलत होती हो। आप तय करें कि दिए गए निष्कर्षों में से कौन सा यदि कोई हो तो दिए गए कथनों में से निकलता है। तो देखिए पहला दिया गया है कि कथन सभी जानवर पक्षी है। तो देखिए यहां पर, तो देखिए यहां पर डायग्राम्स जो है हम बनाते हैं, कहता है सभी जानवर पक्षी हैं, देखिए सभी जानवर पक्षी हैं। कोई भी चीज सभी जब होती है जब दूसरी चीज उससे बड़ी हो। हमेशा आपको ये याद रखना है कि कोई भी चीज सभी हो ही नहीं सकती अगर दूसरी चीज उससे बड़ी ना हो। तो सभी सेब अनार हैं, ये देखिए सभी सेब, अगर सेब सभी सेब को सभी बनाना है तो अनार ज्यादा बनाने पड़ेंगे। ये देखिए सभी शब्द से यही डायग्राम बनता है, सभी सेब अनार हैं, सभी जानवर पक्षी हैं, कुछ जानवर मनुष्य हैं। अब देखिए ये इससे एडजस्ट करके भी बना सकते हैं हम, देखिए ऐसे भी बना सकते हैं, और इसको ऐसे क्रॉस करके बना सकते हैं, इसको ऐसे क्रॉस करके बना सकते हैं। देखिए कहते हैं कुछ जानवर मनुष्य हैं तो यहां मनुष्य लिख सकते हैं, कुछ में डायग्राम क्रॉस करते हुए ऐसे होता है मनुष्य हैं। अब देखिए हम एक और दो का आंसर देते हैं। कहता है नंबर एक कुछ मनुष्य पक्षी हैं, क्या ये बात सही है? देखते हैं कुछ मनुष्य पक्षी हैं, हाँ यहां पर कुछ मनुष्य पक्षी दिखाई दे रहे हैं, देखिए पक्षियों के अंदर है तो ये तो सही है। कहता है कुछ पक्षी मनुष्य हैं और कुछ पक्षी मनुष्य हैं, ये बात भी बिल्कुल सत्य है। अगर पक्षी मनुष्य हो सकते हैं, मनुष्य पक्षी हो सकते हैं, तो पक्षी मनुष्य हैं, सीधी सी बात है। तो एक और दो दोनों ही निकलते हैं, तो सी हमारा ऑप्शन यहां आंसर आता है। अगला क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, कथन कहता है कुत्तों के चार पैर होते हैं। ठीक है, सबसे पहले तो हम चार पैर बनाएंगे क्योंकि कुत्ते पहले और चार पैर बाद में है, तो कुत्तों के चार पैर होते हैं, इसका मतलब सभी कुत्तों के चार पैर होते हैं। तो सीधी सी बात है, हम यहां पर कुत्ते बनाते हैं, सभी कुत्तों के चार पैर होते हैं, तो चार पैर के अंदर इसको रख लेते हैं, चार पैर। कहता है मेजों के चार पैर होते हैं, इसका मतलब मेज भी चार पैरों वाली है तो मेजें भी इसके अंदर आ जाएंगी, यानी सभी मेजों के चार पैर होते हैं तो सभी मेजों के ऊपर चार पैर आ जाएंगे, तो मेज यहां पर आ जाएगा। अब एक और दो का हम आंसर देते हैं। कहता है मेजे कुत्ते हैं, कहता है मेजे कुत्ते हैं, भाई कुत्ते मेजे कैसे हो गई, ये अलग है ये अलग है, तो ये तो गलत है। कहता है कुत्ते में मेजे कुत्ते हैं, कुत्ते मेजे हैं, तो ये बात भी गलत है, दोनों ही गलत है। कैसे गलत है? देखिए मैं आपको बताता हूं। ये है फल, देखिए ये फल है, ये है अनार और ये है आम। तो देखिए आम अनार कैसे हो सकता है, अनार आम कैसे हो सकते हैं? वो ठीक है फल सभी हैं तो वही बात है, चार पैर वाले तो सभी हैं, लेकिन चार पैर वाले मेज कुत्ते कैसे हो सकते हैं, कुत्ते मेज कैसे हो सकते हैं? यहां निर्देश में कहा गया है चाहे इनके दो पैर हैं, आपको चार ही मानने हैं कि मेजों के चार पैर होते हैं, कुत्तों के चार पैर होते हैं, लेकिन वो तो हमने मान लिया, लेकिन मेजे कुत्ते कैसे हो सकते हैं, कुत्ते मेजे कैसे हो सकते हैं? इसी तरह से फल तो ये सभी है, लेकिन यहां आम सेब नहीं हो सकता, सेब आम नहीं हो सकता, तो दोनों ही इसमें गलत है। तो डी हमें हमारा आंसर यहां पर मिलेगा डी, न तो निष्कर्ष एक और न ही निष्कर्ष दो निकलता है। क्वेश्चन नंबर 21 में देखिए, यदि 34 स्टार 12 बराबर है 23, 28 स्टार 76 बराबर है 52, 97 स्टार 39 बराबर 68, तो 37 स्टार 73 क्या होना चाहिए? अब यहां देखिए स्टूडेंट्स, ये 34 12 23, ये देखिए 34 और 12 46 बनते हैं, 46 का आधा यानी बटे दो 23 हो गए। ये देखिए अट्ठाईस और छिहत्तर एक सौ चार, ये देखिए एक सौ चार का बटे दो बावन। तो इसी तरह सभी का बनता है। ये देखिए सैंतीस और तिहत्तर को हम जोड़ते हैं, एक सौ दस बटा दो पचपन। तो यहां पर डी हमें हमारा आंसर जो है प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर बाईस में देखिए, यदि माइनस का अर्थ है भाग, जमा का अर्थ है गुना और भाग का अर्थ है घटा यानी माइनस और गुना का अर्थ है जोड़ना यानी जमा, तो कौन सा समीकरण सही है? तो देखिए आप इसको कन्वर्ट करते हैं, ये सारे साइन उपरोक्त के अनुसार, उपरोक्त निर्देश के अनुसार कन्वर्ट करते हैं तो ये भी आपको सही मिलेगा या गलत मिलेगा। तो ये भी सही नहीं है, अगर इसको आप निकालेंगे तो ये भी सही नहीं है, इसको आप सोल्व करते हैं तो ये सही है और इसको सोल्व करेंगे तो ये भी सही नहीं है। तो हमें सी में आंसर अगर मिल जाता है तो आगे जाने की हमें जरूरत ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेईस में देखिए, निम्नलिखित समीकरण को संतुलित करने पर तथा स्टार चिन्हों को प्रस्थापित करने के लिए गणितीय चिन्हों का सही क्रम समूह चुनिए। तो देखिए यहां पर आपके सामने नीचे दिया गया है सात स्टार पांच स्टार पांच स्टार चार स्टार दस। देखिए इनको आप अगर चेंज करते हैं तो आपको ये पता चल जाएगा। चेंज कैसे करते हैं देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर जमा डाल दीजिए, यहां पर भाग डाल दीजिए, पहला ऑप्शन, यहां पर माइनस डाल दीजिए, यहां पर बराबर डाल दीजिए और वो सोल्व करके देखिए आखिरी तक समीकरण सही होना चाहिए। तो इसका आंसर जो है ये है। देखिए स्टूडेंट्स, यहां पर इसकी जगह गुना लगा सकते हैं, फिर यहां जमा लगा सकते हैं, फिर यहां बराबर का साइन लगा सकते हैं और फिर यहां गुना लगा सकते हैं। देखिए बराबर के साइन के इस तरफ ये कितने हो गए चालीस, और इधर देखिए पहले गुना खुलती है बोर्ड मास के अकॉर्डिंग सात पंजे पैंतीस और पांच चालीस, तो चालीस बराबर है चालीस। तो यहां पर सी हमें आंसर प्राप्त होगा। इन सभी को भर के हम देख सकते हैं, जो सही होगा हमें आंसर मिल जाएगा। स्टूडेंट्स अगला क्वेश्चन देखिए, इंद्रधनुष में रंगों का क्रम निम्न में से कौन सा है? तो आपको सूत्र याद रखना चाहिए, बैनी आह पिनाला, बैनी आह पिनाला, ये सूत्र आपको याद रखना चाहिए। बी से बैंगनी, नी से नीला, आ से आसमानी, है से हरा, पीला, नारंगी और लाल, ये इस तरह से। तो देखिए बैंगनी यानी नंबर तीन पे है, तो रंगों का क्रम हमें ढूंढना है, तो नंबर तीन वाले ऑप्शन को हम चूज करेंगे, या तो ये है और या ये है, ये ऑप्शन में नहीं है और ये ऑप्शन में नहीं है। अगर हमें ये याद है बैनी आहा पीनाला, पहले बैंगनी, फिर देखो नी है तो नी इसमें कोई है ही नहीं, फिर आ आसमानी भी इसमें नहीं है, है हरा, इसका मतलब दो, उसके बाद में आएगा दो, और दो जो है वो इसी में है, तो ए हमें हमारा पक्का आंसर यहां पर मिलता है। देखिए अगर हमें ये अच्छी तरह से याद होगा तो हम बैनी आहा पीनाला से रंगों के सही क्रम को अच्छी तरह से बता सकते हैं, जबकि ऑप्शन नंबर सी में दो नंबर पे चार है, तो इसका होने का सवाल ही नहीं है।
उसके बाद में अगला क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, एक आध क्वेश्चन जरूर एग्जाम में आपके सामने आएगा। निम्न एक पता दिया गया है जो ए बी सी तथा डी विकल्पों के रूप में लिखा है, इनमें से तीन में कोई ना कोई गलती है, बिना गलती वाला विकल्प कौन सा है? तो स्टूडेंट्स देखिए, ये एक नीचे ऑप्शन एक एड्रेस दिया हुआ है, देखिए doctor C V R Ramaswamy, उन्नीस Baba Nasam street, airport road, Lajpet, Puducherry और तिरसठ इक्यावन चौबीस। तो स्टूडेंट्स आपको ये याद रखना चाहिए कि ये जो इतना एड्रेस दिया गया है इसकी ठीक फोटोस्टेट कॉपी हमें बनानी है, और वो ए बी सी डी नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए बी सी डी, इसमें से वो सेम हूबहू कौन सा है, यानी कहने का मतलब है ना आपको ये डॉट छोड़ना है, ना कोमा छोड़ना है, कोई स्पेलिंग मिस्टेक छोड़ना है, as it is photostat copy जो है हमें निकालनी है, और इसमें हमारा as it is photostat answer है डी, ये हमें याद रखना है स्टूडेंट्स। आंसर डी हमें यहां पर हमारा आंसर मिलता है जो हूबहू है। तो ऐसा एक क्वेश्चन जरूर आपके एग्जाम में रखा जाएगा। अगला देखिए स्टूडेंट्स, कहता है निर्देश में प्रश्न 26 से 27 निम्न प्रश्नों में संख्या की एक श्रेणी दी गई है, उस श्रेणी में गलत संख्या का चयन कीजिए। तो अगर हम यहां देखते हैं तो देखिए दो यहां बढ़ा दिया और यहां तीन बढ़ा दिया, यहां आठ और तीन ग्यारह, अगर यहां पर चार बढ़ा दिया गया होता तो ये बारह होते, और फिर यहां पांच बढ़ा देते सत्रह हो गया, और फिर ये छह बढ़ा देते थे। इसका मतलब ये गलत है, ये ऑप्शन इसमें गलत है, इसकी जगह बारह होना चाहिए। तो गलत क्या है, बी ऑप्शन, तो बी हमारा आंसर इसमें हमें प्राप्त होगा। अगला देखिए स्टूडेंट्स, छह तीय अठारह यानी तीन से गुना कर दी, और अठारह दूनी छत्तीस यानी दो से गुना कर दी, छत्तीस तिया एक सौ आठ तीन से गुना कर दी, एक सौ आठ दूनी सोलह, दो सौ सोलह दो से गुना कर दी। अब ये देखिए दो सौ सोलह पहले तीन से गुना, दो सौ सोलह तिया छह सौ अड़तालीस, लेकिन अगर यहां पर, अगर यहां पर दो से गुना करते हैं छह सौ अड़तालीस दूनी बारह सौ छियानवे, तो गलत क्या हुआ, यहां पर होना क्या चाहिए, छह सौ अड़तालीस दूनी बारह सौ छियानवे यहां होना चाहिए, लेकिन बारह सौ छियानवे यहां नहीं है, तो आंसर सी यानी बारह सौ नब्बे हमारा यहां पर आंसर प्राप्त होता है कि बारह सौ नब्बे गलत है। अगला क्वेश्चन है, अक्षरों का कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्रमवार रखने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा? तो स्टूडेंट्स ये चार ऑप्शन नीचे जो दिए गए हैं इनमें से एक ऑप्शन है जो इसमें रखने के बाद सीरियल बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी एक क्रम श्रृंखला पूरी हो जाएगी। तो देखिए हम इसमें बी को रखते हैं तो ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है। देखिए एफ फिर है ई दो नंबर पे, फिर जी देखिए, फिर ई और फिर एफ। और अब इसको बोल के देखते हैं, एफ एफ जी, ये देखिए F F G G E E, ये देखिए ये बन गया F F G G E E। फिर उसके बाद दूसरे को रिपीट कर दिया, पहले एफ एफ को फिर जी जी को रिपीट कर दिया, देखिए जी जी ई ई एफ एफ, ये देखिए, और फिर ई को रिपीट कर दिया E E F F G G, ये देखिए F F G G E E, फिर जी को रिपीट कर दिया जी जी ई ई एफ एफ, और फिर ई ई को रिपीट कर दिया E E F F G G। तो जब हम इन चारों को ऑप्शन में फुलफिल करेंगे तो हमें बी आंसर जो है इसमें प्राप्त होगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस में देखिए, एक लड़का उत्तर दिशा में चलता है, ठीक है, हम यही बना लेते हैं, एक लड़का उत्तर दिशा में चलता है, ये चला उत्तर दिशा में, कहता है कुछ समय बाद वह दाएं मुड़ता है, दायां इस तरफ हो गया, दाएं मुड़ गया, और उसके बाद बाएं मुड़ता है, उसके बाद बाएं मुड़ता है तो ये इधर इस साइड में हो गया, उसके बाद बाएं मुड़ता है, और अंत में एक किलोमीटर चलकर, कोई फर्क नहीं पड़ता, यहाँ किलोमीटर का कोई चक्कर ही नहीं है, एक किलोमीटर चलकर दोबारा बाएं मुड़ जाता है। और उसके बाद शुरू से देखते हैं, एक लड़का उत्तर दिशा में चलता है, उत्तर दिशा में चलता है, कुछ समय बाद वह दाएं मुड़ता है, दाएं मुड़ गया, उसके बाद वह बाएं मुड़ता है, बाएं मुड़ गया, और अंत में एक किलोमीटर चलकर वह दोबारा बाएं मुड़ता है, यहाँ एक किलोमीटर चला और फिर उसके बाद में दोबारा बाएं मुड़ गया। अब देखिए इधर बाएं मुड़ गया। कहता है अब वह किस दिशा में जा रहा है, तो अंत में देखिए आपको क्लियर यहां पर दिखाई दे रहा है कि यह पश्चिम दिशा में जा रहा है, तो डी हमारा इसमें आंसर प्राप्त होगा। यदि वोकेशन को C A T R double O V N के रूप में लिखा जाता है तो गाइडेंस को किस रूप में लिखा जाएगा। यहां पर क्या किया गया है स्टूडेंट्स, देखिए इनको नंबर दे लीजिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। अब ये देख लीजिए कि ये वी एक नंबर पे है तो यहां वी को एक नंबर दीजिए, ओ दो नंबर पे है तो इसको दो दे दीजिए, फिर सी तीन नंबर पे है तो सी को तीन दे दीजिए। इस तरह से जिस नंबर पे जिसको जचाया गया है गाइडेंस को भी एक दो तीन चार लिखकर और इस नंबर के अनुसार आप अगर जचाते हैं तो आपको ए यहां पर आपका आंसर मिलता है।
तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही मिलते हैं।